सत्रह, Shukraana. सरमद ने फरमाया है, ਤੇਰੀ ਮਿਹਰ ਦਾ ਇੱਕ ਦਰਿਆ ਵਗਦਾ, ਜੀਹਦਾ ਨਹੀਂ ਕੰਢਾ ਆਰ ਪਾਰ ਕੋਈ ਨਾ। ਦਿਲ ਤੱਕਦਾ ਉਹਨੂੰ ਹੈਰਾਨ ਹੋਇਆ, ਜੀਭਾ ਸਕਦੀ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਕੋਈ ਨਾ। ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਬਹੁਤ ਗੁਨਾਹ ਮੇਰੇ, ਤੇਰੇ ਫਜ਼ਲ ਦਾ ਵੀ ਪਾਰਾਵਾਰ ਕੋਈ ਨਾ। ਤੈਰਦਾ ਮੈਂ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦੇ ਸਾਗਰਾਂ ਵਿੱਚ, ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡੁੱਬਦਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਾ। डेरे का एक सेवादार अपनी सेवा से परेशान था, निराश था। उसके अपने सेवादार इंचार्ज के साथ अच्छे ताल्लुक नहीं थे। उसके साथ दिन ब दिन, साल दर साल सेवा करना उसे बोझ लगने लगा था। एक दिन उसने फैसला किया कि बस अब बहुत हो गया और वह सेवा छोड़कर, ब्यास छोड़कर अपने घर वापस जाने की तैयारी करने लगा। भारी मन से अपना इस्तीफा लिखकर वह उसे मुनासिब डिपार्टमेंट में सौंपने के लिए गया। जब वह उस डिपार्टमेंट के बाहर इंतजार कर रहा था तो उसने देखा कि एक औरत कोने में बैठी रो रही थी, मानो उसका दिल फट रहा हो। सेवादार ने उससे पूछा कि सब ठीक तो है ना? बहते हुए आंसुओं के साथ उस औरत ने जवाब दिया, जी सब बहुत अच्छा है, मुझे अभी अभी सेवा मिली है। सेवादार ने जब यह सुना तो उसके दिल को बात छू गई। उस औरत की खुशी देखकर उसे भी वह दिन याद आ गया जब उसके दिल से भी वैसा ही Shukraana निकला था, जब उसे भी पहली बार डेरे में सेवा मिली थी। उसे एहसास हुआ कि साल दर साल सेवा करते करते उसने सेवा को रोजमर्रा के काम का दर्जा दे दिया था। जो निराशा उसे सेवा करते हुए या अपने साथी सेवादारों के साथ या अपने डिपार्टमेंट के इंचार्ज के लिए महसूस हो रही थी, वह उसी तरह थी जैसे किसी को नौकरी में महसूस होती है। यह बात कहीं उसके जहन से निकल चुकी थी कि वह सद्गुरु की सेवा कर रहा है। लोगों की शख्सियतों, उसूलों और अपने जज्बातों के तले दबा वह सेवा की कद्र भूल गया था। उसे लगा कि उसके कंधों से कोई भारी बोझ उतर गया है और वह अपना इस्तीफा सौंपे बिना अपने डिपार्टमेंट लौट गया और फिर से सेवा शुरू कर दी।
उसके बाद कई महीने और कई साल बीत गए। हालाँकि उसके हालात में कोई तब्दीली नहीं आई थी, लेकिन उसका खुद का नज़रिया उन लोगों के लिए पूरी तरह बदल गया था। वे सब बातें जो पहले उसे परेशान किया करती थीं, उनसे अब उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। सेवा की बख्शिश के लिए उसके दिल में अब एक नया शुक्राना था। वह शुक्राना जो पहले लगभग खत्म हो चुका था। यह बात हर सेवादार के लिए एक भयानक सपने की तरह है कि कहीं वाकई वह सेवा की कद्र न भूल जाए। जब हम सोचते हैं कि हमारे बिना सेवा नहीं चल सकती, या हमारे अंदर हौमें आ जाती है, या हम सेवा को एक कार्यवाही या एक मुश्किल काम के रूप में देखने लगते हैं, या फिर सेवा को रोज़मर्रा के दुनियावी कामकाज समझने लगते हैं, तब हमें यह समझना चाहिए कि हमने सेवा की कद्र करनी बंद कर दी है। उस समय हम सेवा को खो देने का खतरा उठाते हैं, या कम से कम सेवा से मिलने वाली खुशी और नियामतों को खो देने का जोखिम उठाते हैं। सेवा पर हमारा हक नहीं है। यह तो एक सौभाग्य है जिससे हमें नवाजा गया है और साथ ही यह एक ज़िम्मेदारी भी है। यह सद्गुरु द्वारा दिया गया एक अनमोल तोहफा है। अगर हम इसकी कद्र करते हैं, इसका सही ढंग से इस्तेमाल करते हैं, तो सत्संगी होने के नाते सेवा हमें अगले मुकाम पर ले जाने में मदद करती है। लेकिन आखिरकार हैं तो हम इंसान ही। कई बार हम सेवा में हताश और निराश महसूस करते हैं। जब कभी ऐसा वक्त आए तो गौर करें कि हमारे लिए सेवा के क्या मायने हैं और हमें कैसे इन सब की कद्र करनी चाहिए। संगत का शुक्राना। शुरू शुरू में जब हम सेवा में आते हैं तो हमारे मन में यह आम धारणा होती है कि जिन लोगों की सेवा की जाती है, उन्हें सेवा करने वालों का एहसान मानना चाहिए। लेकिन सद्गुरु हमारी सोच को एक नया रुख देते हैं। वे सिखाते हैं, जो सेवा करते हैं, उन्हें सेवा करवाने वालों का शुक्रगुजार होना चाहिए।
डेरे के आई कैंप के दौरान सेवादार निष्काम भावना से हजारों की तादाद में लोगों की सेवा करते थे। नजर बहाल करने में वे ऐसे लोगों की मदद करते थे जिन्होंने दोबारा देखने की उम्मीद ही खो दी थी। अधिकतर लोग जिनकी मदद की जाती थी वे सत्संगी नहीं थे। हुजूर महाराज जी आई कैंप में सेवादारों से कहा करते थे कि सेवा का मौका मिलना बड़ी खुशकिस्मती की बात है। इसके लिए उन्हें सेवा देने वालों का एहसानमंद होना चाहिए। महाराज चरण सिंह जी ने फरमाया, हमें खुद को खुशकिस्मत समझना चाहिए कि ये मरीज हमें सेवा का मौका देते हैं। बड़ी मुश्किल से किसी की सेवा का मौका मिलता है, इसलिए हम इन मरीजों के एहसानमंद हैं कि इन्होंने हमें सेवा का मौका दिया। हम अपनी सेवा से प्यार करते हैं और जानते हैं कि संगत के बिना सेवा करना मुमकिन नहीं है। इसलिए जब कभी संगत के किसी ऐसे इंसान से हमारा सामना हो जाए जिससे निपटना मुश्किल लगे और हम अपना आपा खोने लगें, तो हमें खुद को याद दिलाने की ज़रूरत है कि हम खास इसी वजह से तो सेवा में आए हैं। संगत की लगातार बदलती हुई ज़रूरतें, उनकी मांगें और मुश्किलें ही हमारे लिए सेवा के अवसर पैदा करती हैं। सेवा का मौका देने के लिए हमें उनके एहसानमंद होना चाहिए। अपने साथी सेवादारों का Shukraana. सेवा के असली मायने हैं एक दूसरे के साथ मिलकर प्यार और तालमेल से सद्गुरु के लिए काम करना। हालांकि कई बार सेवा में काफी समय अकेले ही काम करते हुए गुजारना पड़ता है, फिर भी हमें साथी सेवादारों के साथ मिलकर काम करने की ज़रूरत पड़ती है और हमारे बर्ताव का एक दूसरे पर असर भी पड़ता है। साथी सेवादारों का प्यार, उनकी लगन हमारे लिए प्रेरणा का एक बड़ा स्रोत है। हम डॉक्टर और आर्किटेक्ट को सड़कों पर झाड़ू लगाते देखते हैं। फैक्ट्री के मालिक शौचालय साफ कर रहे होते हैं। बढ़ई और प्लम्बर गर्मी और धूल भरे वातावरण में सड़कों पर ट्रैफिक कंट्रोल करते हैं और बुजुर्ग औरतें जिन्हें कंप्यूटर की जानकारी भी नहीं है, कंप्यूटर पर स्प्रेडशीट बनाना सीखती हैं।
इन सेवादारों के लिए कोई भी सेवा बहुत बड़ी या मुश्किल नहीं होती और ना ही कोई सेवा नामुमकिन होती है। ऐसा नहीं है कि इन्हें चुनौतियों और मुश्किलों का सामना नहीं करना पड़ता, लेकिन किसी न किसी तरह वे उनका हल ढूंढ लेते हैं। ये सेवादार इसलिए सेवा नहीं करते क्योंकि सद्गुरु वहां आसपास होते हैं। इनमें से कईयों ने तो सालों से सद्गुरु के दर्शन नहीं किए होते। फिर भी अगर सद्गुरु के लिए उन्हें कुछ करने का मौका मिलता है तो वे उसके लिए हमेशा तैयार रहते हैं, बिना इस उम्मीद के कि बदले में उन्हें कुछ मिलेगा। इन सेवादारों में से कई बहुत ही काबिल होते हैं, फिर भी वे दूसरों के साथ बड़ी हलीमी से पेश आते हैं। सेवा के प्रति उनका ऐसा नजरिया देखकर हमारे अंदर भी हलीमी आने लगती है। दूसरी तरफ कईयों में कोई खास काबिलियत नहीं होती, लेकिन वे इतने दिल से सेवा करते हैं कि हम उनका निष्काम भाव देखकर हैरान रह जाते हैं। इनमें से कई सेवादार हमारे उस्ताद भी बन जाते हैं, जो हमारी रहनुमाई करते हैं, साथ देते हैं और हमें प्रेरित करते हैं। इस तरह हम न सिर्फ सद्गुरु से बल्कि एक दूसरे से भी प्रेम करना और सेवा करना सीखते हैं। समय बीतने के साथ हमारी कई ऐसे लोगों से पक्की दोस्ती हो जाती है जो अलग-अलग आर्थिक वातावरण या सभ्यता से आते हैं। अगर सेवा का यह मौका न मिला होता तो हम कभी उनसे न मिलते। इनमें से कईयों के साथ तो जिंदगी भर की दोस्ती हो जाती है। ये वे लोग हैं जो ज़रूरत पड़ने पर आधी रात को भी हाजिर हो जाएंगे। इनमें वे लोग भी शामिल हैं जिनके साथ सेवा के दौरान शायद हमारी ज़्यादा न बनती हो, क्योंकि हमारे अंदर एकता और साझे परिवार की भावना हम सबको बांध कर रखती है। समय के साथ इन साथी सेवादारों का सहारा हमारे लिए एक पनाह बन जाता है। उनके साथ हमें सुकून और अपनेपन का एहसास होता है और हम दुनियावी परेशानियों और कष्टों से राहत महसूस करते हैं।
सेवा हमें इकट्ठा करती है और उस मालिक के लिए हमारा प्यार हम सबको बाँध कर रखता है। हमारे सेवादार बहन भाई हमारा परिवार हैं, एक दूसरे का सहारा हैं, हमारे संगी साथी हैं। हम सबका एक ही मकसद है। हम सबके सामने एक जैसी चुनौतियाँ हैं और हमारा एक ही प्रियतम है। सेवा हमें परमात्मा के साथ प्रेम को साझा करने और मिलकर इस रूहानी सफर तय करने का मौका देती है। सदगुरु का शुक्रिया अदा करने के लिए हमारे पास अल्फाज नहीं हैं, जिन्होंने हमें बेइंतहा प्रेम और अपने सहारे के लिहाफ से ढका हुआ है। सेवा के लिए शुक्राना। काया पलट का मतलब है कि एक जीव पूरी तरह से दूसरे जीव का रूप बन जाए, चाहे वह कुदरती ढंग से हो या गैबी ढंग से। काया पलट का सबसे आम उदाहरण कैटरपिलर का है, जो तितली में तब्दील हो जाता है। आइए सेवा को ध्यान में रखते हुए एक कैटरपिलर के तितली में बदलने की प्रक्रिया को समझें, क्योंकि सेवा भी ऐसे ही हमारी जिंदगी की काया पलट करती है। कैटरपिलर पैदा होने पर अपनी छोटी सी दुनिया में मस्त रहता है। लगातार खाते रहना ही उसकी जिंदगी होती है। उसकी दुनिया उस छोटे से पौधे तक ही सीमित होती है जिस पर वह पैदा होता है। लेकिन किसी रहस्यमय पल में कैटरपिलर के साथ कुछ ऐसा होता है कि उसकी खाने की चाहत खत्म हो जाती है। वह अपने लिए एक जगह ढूंढता है और एक कुकून यानी लिहाफ बनाकर अपने आप को उसमें समेटने लगता है। उस कुकून में यह अपने आप को पूरी तरह एक रहस्यमयी प्रक्रिया के हवाले कर देता है। जीव विज्ञानी बताते हैं कि कुकून में कैटरपिलर एक तरह के मोटे टुकड़ों वाले प्रोटोप्लाज्मिक सूप का रूप ले लेता है, जहाँ इसके कुछ हिस्से तो बरकरार रहते हैं, लेकिन कुछ पूरी तरह से घुल जाते हैं। समय बीतने के साथ कैटरपिलर पूरी तरह से एक नए रूप में सामने आता है, एक सुंदर तितली के रूप में। लेकिन तितली अभी आज़ाद नहीं है। तितली के इस समर्पण की अवस्था के बाद वह अवस्था आती है जिसमें तितली को कुकून से आज़ाद होने के लिए बेहद मेहनत करनी पड़ती है।
कुकून से निकलने की यह जद्दोजहद ही तितली के पंखों को मजबूती देती है और उसे उड़ने की ताकत देती है। और फिर आखिरकार तितली आज़ाद होकर आकाश में उड़ने के लिए तैयार हो जाती है। है ना यह चमत्कार? एक छोटा सा पत्ते खाने वाला कैटरपिलर एक सुंदर आकाश में उड़ने वाले जीव में बदल जाता है, जो पहले से बिल्कुल अलग दिखाई देता है, अलग तरह का खाना खाता है और उड़ने की ताकत रखता है। बदलाव का यह करिश्मा जो पूरी तरह से कुदरती है, दरअसल समर्पण और कोशिश का नतीजा है। इसी तरह सदगुरु के हरेक शिष्य को रूहानी काया पलट की प्रक्रिया से गुजरने का मौका मिलता है। शुरू शुरू में हम भी हमेशा इंद्रियों के भोगों में लिप्त रहते हैं, लेकिन फिर एक समय आता है जब कैटरपिलर की तरह हम इनसे बेलाग होने लगते हैं। तन की सेवा, धन की सेवा, मन की सेवा और सुरत शब्द की सेवा, ये वो कुकून हैं जिनमें हम अपनी मर्जी से दाखिल होते हैं। हर बार जब भी हम भजन सिमरन में बैठते हैं या संगत के लिए खाना बनाते हैं या सिमरन करते हैं, हम उस रूहानी कुकून में दाखिल होते हैं। तितली और पतंगे जैसे जीव एक बार अपने कुकून में आते हैं, कई दिनों तक उसमें रहते हैं और फिर एक नया रूप लेकर बाहर आ जाते हैं। लेकिन हमारा तरीका अलग है। हम रोज अपने उस नजर न आने वाले कुकून में कुछ समय के लिए दाखिल होते हैं, लेकिन फिर दुनियावी विषय भोगों के लालच में आकर बाहर निकल आते हैं। दुनियावी विषय भोगों से बचने के लिए हम बार बार कुर्बानियां करते हैं और फिर कुकून में दाखिल होते हैं। इस काया पलट के लिए बेअंत छोटी बड़ी कोशिशों की जरूरत पड़ती है, जो धीरे धीरे हमारा भरोसा और हमारे रूहानी इरादे को दृढ़ करती है। कुकून के अंदर हम अपने आप को एक ऐसी प्रक्रिया के हवाले कर देते हैं जिस पर हमें भरोसा तो है, लेकिन हमें उसकी पूरी समझ नहीं है। हर बार जब हम कुकून में दाखिल होते हैं, मेहनत और समर्पण के साथ हमारे अंदर थोड़ा और बदलाव आता है। जैसे जैसे हमें इस बदलाव का एहसास होने लगता है, उस मालिक के लिए शुक्राने का भाव बढ़ने लगता है। गुरु नानक देव ने फरमाया है, जैसा सेवे तैसो होए।
बदलाव की यह प्रक्रिया दर्दनाक हो सकती है। सच्ची सेवा हमेशा आसान नहीं होती। सेवा कोई ऐसा आदर्श नहीं है जहां लोग सिर्फ अच्छे ही होते हैं और जहां कोई दुख तकलीफ नहीं होती। सेवा में परेशानियां आ सकती हैं, सेवा मुश्किल हो सकती है, लेकिन इस सब के बावजूद हमें सीखने और आगे बढ़ने के कई मौके मिलते हैं। जब सेवा में सब ठीक चल रहा होता है तो हम कहते हैं कि मालिक की बड़ी मेहर है, लेकिन उसकी दया मेहर कई तरह से आती है। जब हालात सही नहीं होते तो भी उसकी दया है। सदगुरु वही करेंगे जिसमें हमारा भला हो। महाराज चरण सिंह जी ने फरमाया है, प्रेम और दया मेहर की हमारी धारणा है कि हमें जिस चीज की चाहत हो वह हमें मिल जाए, लेकिन कई बार माँ को बच्चे के मुंह में कड़वी कुनैन डालनी पड़ती है और बच्चे को अपने भले के लिए उसे लेना पड़ता है। लेकिन माँ के प्यार से बढ़कर बच्चे के लिए कोई और प्यार नहीं हो सकता। हम सदगुरु के शुक्रगुजार हैं कि वह संगत और साथी सेवादारों के रूप में हमारे सामने एक आईना रखते हैं, जिसके जरिए हमें अपनी खामियां और कमजोरियां नजर आती हैं और हम खुद को सुधारने की कोशिश करते हैं। हम रहम दिली कैसे सीखते हैं? जब हम कोई गलती करते हैं और दूसरा इंसान उसका जवाब हमदर्दी और प्रेम से देता है। हम हलीमी कैसे सीखते हैं? जब हम किसी से नाराज हो जाएं तो हम गौर करें और दिल में पछतावा करें और सोचें कि सदगुरु हमसे उस समय कैसे बर्ताव की उम्मीद करते हैं और फिर वापस जाकर उस इंसान से माफी मांगें। ऐसा करना मुश्किल हो सकता है, लेकिन इस तकलीफ से ही बदलाव आएगा। सूफी फकीर यूनुस एमरे ने इसे अपने शेख तब्दुक द्वारा पकाया जाना कहा है। हम तब्दुक के दर के खिदमतगार बने। मस्कीन यूनुस, जो कच्चा और बेजायका था, आखिरकार पककर तैयार हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह, यानी खुदा की सिफत, खुदा का शुक्राना। कायापलट में पूरी जिंदगी लग जाती है। यह इतना धीमा है कि रोज बरोज हो रहा यह बदलाव नजर नहीं आता, लेकिन जब हम जिंदगी में पीछे मुड़कर देखते हैं तो हैरान होते हैं कि उसने हमें कितना बदल दिया है।
हालाँकि इस काया पलट का यह करिश्मा सदगुरु का काम है, लेकिन इस बदलाव की रफ्तार काफी हद तक हमारे हाथ में है। बड़े महाराज जी फरमाया करते थे, जितनी हम कोशिश करते हैं उसी हिसाब से हम अपनी तरक्की को तेज या धीमी कर सकते हैं। जितना ज्यादा हम अपने रूहानी कुकून में दाखिल होते हैं और जितनी ज्यादा देर तक हम उसके अंदर ठहरते हैं, उतनी ही तेजी से हमारी काया पलट होती है। अगर हम काया पलट के तरीके को खुले दिल से अपनाते हैं तो सेवा अपने हर पहलू के जरिए हमें एक नन्ही बूंद को उस रूहानी सागर में बदलने की ताकत रखती है। महाराज चरण सिंह जी ने फरमाया है, भजन बंदगी का असर वाकई चमत्कारी है। हम दुनिया से उसी तेजी और शिद्दत से बेलाग हो जाते हैं जिस तेजी से हम दुनिया की ओर दौड़ रहे थे। अब हम कुल मालिक की ओर दौड़ने लगते हैं। हमें उस सच्ची प्रीति और सच्ची भक्ति के आनंद और खुशी की पहचान होती है, क्योंकि अंतर में अपने सद्गुरु में लीन होकर हम एक बूंद से रूहानी सागर ही बन जाते हैं। शायद हमें अंतर में हो रहा बदलाव महसूस न हो, लेकिन हम भजन बंदगी से मिलने वाली शांति और आनंद महसूस कर सकते हैं और अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में बाहरी सेवा का असर देख सकते हैं। शुक्रगुजार होने की हमारे पास बहुत सी वजहें हैं। सेवा में हमें कई तरह के नए काम करने का मौका मिलता है। इससे हमारा विश्वास और आत्मसम्मान बढ़ता है और साथ ही हमारे अंदर की हौमें कम होती है, क्योंकि हमें एहसास होने लगता है कि दरअसल हम कितना कम जानते हैं। हमें महसूस होता है कि चाहे सेवा करते हुए कितनी ही परेशानियां क्यों ना आएं, लेकिन सेवा एक महफूज जगह है। कभी-कभी सेवा में हम ऐसे खतरे मोल ले लेते हैं जो आम तौर पर शायद हम न उठाते, लेकिन इसके बावजूद हमें आगे बढ़ने के मौके मिलते हैं। सेवा में हम न सिर्फ नई चीजें सीखते हैं, लेकिन हालात और लोगों से निपटने के लिए तरीके भी सीखते हैं।
कई सेवादार कहते हैं कि जब वे पहली बार सेवा में आए थे तो उनका मानना था कि वे अपनी दुनियावी काबिलियत से सेवा के काम में सुधार ला सकते हैं। लेकिन अब जब पीछे मुड़कर देखते हैं तो उन्हें लगता है कि उन्होंने सेवा से इतना कुछ सीखा है कि अपनी दुनियावी और परमार्थी जिंदगी को समृद्ध कर सकते हैं। थिच नहात हान एक चीनी कविता में फरमाते हैं, मठ के फर्श पर झाड़ू लगाते लगाते ज्ञान हासिल होने का एहसास हुआ। सेवा हमें और ज्यादा विनम्र बनाती है। जब हम पीछे मुड़कर देखते हैं तो महसूस होता है कि हम पहले की तरह सिर्फ अपने बारे में ही सोचने वाले और अपने आप पर ही ध्यान देने वाले इंसान नहीं रहे, जिसने 40 साल पहले या फिर 4 साल पहले सेवा शुरू की थी। सेवा हमें मौका देती है कि हम अपनी हस्ती को मिटाने की कोशिश करें। यह हमें अपनी खुदी से बाहर निकलने और दूसरों के लिए कुछ करने का मौका देती है। कुछ ऐसा जिससे निजी फायदा नहीं, बल्कि दूसरे की सेवा करके खुशी हासिल हो। इस सफर में हम महसूस करते हैं कि दुनिया सिर्फ हमारे ही इर्द-गिर्द नहीं घूमती। हमें एहसास होता है कि सद्गुरु का काम हमसे कहीं ज्यादा ऊंचा है। हम अपनी हौमे को एक तरफ रखकर गुरु को अपने जरिए काम करने देते हैं। हम एक बर्तन का रूप ले लेते हैं जो सद्गुरु के काम करने का मात्र जरिया है। जब हम यह करिश्मा देखते हैं कि गुरु कैसे अपने काम करवाते हैं, तब हम हलीमी और शुक्राने से भर जाते हैं। सेवा का हमारी दुनियावी जिंदगी पर बहुत असर पड़ता है। परमार्थ में आने का मतलब है एक अच्छा और बेहतर इंसान बनना। सेवा करते करते जो खूबियां हम अपनाते जाते हैं, वे हमें परिवार का एक बेहतर सदस्य, एक बेहतर दोस्त और एक अच्छा नागरिक बनने में मदद करती हैं। जैसे जैसे हम सेवा में रमते जाते हैं, हमें अपनी कमजोरियों का एहसास होने लगता है। दूसरों की कमियों को सब्र के साथ सहने लगते हैं। हमें समझ आने लगती है कि हमेशा हम ही सही नहीं होते। हम महसूस करते हैं कि अगर हम सही हैं भी तो भी अपने आप को सही साबित करने से ज्यादा जरूरी है आपस में तालमेल बनाए रखना।
हम निराशा, आलोचना और बेवजह की बहस से किनारा करने की कोशिश करते हैं। हम लोगों के बारे में मन में जो धारणाएँ बना लेते हैं, उनसे जो आशाएँ और उम्मीदें रखते हैं, इन सबसे ऊपर उठने लगते हैं और दूसरों के नज़रिए का आदर करने लगते हैं। हमारा स्वभाव रहम दिली वाला, शांत चित्त, सब्र और हलीमी वाला बन जाता है। धीरे धीरे सेवा का असर हमारी दुनियावी ज़िंदगी में दिखाई देने लगता है और रूहानियत की खुशबू और आशा से भरी सोच हमारे हर काम में झलकने लगती है। सदगुरु समझाते हैं कि अगर हम इस बात को समझ सकें कि हम क्या थे और क्या बन गए हैं, तो हम सभी अपने आप में किसी करिश्मे से कम नहीं हैं। संत कबीर कहते हैं, कबीर बादल प्रेम को हम पर बरस्यो आए, अंतर भींजी आत्मा हरो भयो बन राय। सेवा दुनियावी विषय भोगों की ओर से हमारा ध्यान हटाती है। अगर हम सेवा नहीं कर रहे होते तो हम अपने समय का कैसे इस्तेमाल करते? क्या बाजार में घूमते फिरते, सिनेमा देखते, इंटरनेट पर होते, परिवार या कामकाज या दुनिया में उलझे होते? सेवा हमें दुनियावी कामकाज और जिंदगी की समस्याओं के भंवर में फंसने से बचाती है, जो हमें हमेशा हमारे सच्चे मकसद से दूर रखते हैं। जब हम दूसरों की सेवा करते हैं तो हम खुद से ऊपर उठकर सेवा में लगते हैं। फिर मन इन छोटे-छोटे झगड़ों से हटने लगता है और खुद को शांति और खुशी महसूस होती है। जैसे-जैसे सेवा के लिए हमारा लगाव बढ़ता है, दुनिया की वे चीजें जिन्हें हम बेहद प्यार करते थे, धीरे-धीरे फीकी लगने लगती हैं और हम सच्चे प्रेम की ओर खींचने लगते हैं। सेवा हमारे लिए सूखे रेगिस्तान में आनंद और शांति देने वाली ठंडी छांव की तरह है। अक्सर जब हम अपने कामकाज के बोझ से भरे सप्ताह को निपटाकर सत्संग घर में सेवा के लिए पहुंचते हैं, तो हमारी रूह राहत और आनंद की सांस लेती है। ऐसी सुकून देने वाली जगह पर आकर हम कितना Shukraana महसूस करते हैं। जब सेवा खत्म हो जाती है, हम एक साथ बैठकर सद्गुरु के बारे में बातें करते हैं। हालांकि हम कभी भी घर जा सकते हैं, लेकिन हमें उस सुकून भरे माहौल में थोड़ी देर और रुकना अच्छा लगता है।
सदगुरु खुशियों का खजाना हैं। वे अपने साथ खुशियाँ लेकर आते हैं उस ताज़ी ठंडी बयार की तरह जो सेवा सेंटर में हरेक को छूती हुई बहती है। एक बार जब हम उस सेवा की मिठास चख लेते हैं तो फिर बार बार वहाँ लौटते हैं। गुरु अर्जुन देव ने फरमाया, मन तन सीतल सांत, सहज लागा प्रभ की सेव। सेवा करते करते हमारा विश्वास गहरा होने लगता है, क्योंकि तब हमें सदगुरु का असल करिश्मा देखने को मिलता है। हम खुद देखते हैं कि कैसे सख्त और अहंकारी सेवादार समय बीतने के साथ नरम स्वभाव वाले और रहम दिल बन जाते हैं। कैसे सेवा के बड़े बड़े काम ऐसे सेवादार पूरा करते हैं जिन्हें उस काम का कोई खास तजुर्बा नहीं होता और न ही उन्हें उस काम की कोई काबिलियत होती है। धीरे धीरे हमें इन सब के पीछे सदगुरु के हाथ होने का एहसास होने लगता है। हमें लगता है कि वह परमात्मा खुद ही अपने काम कर रहा है। हम अपने भाग्य को सराहते हैं कि हमें उसका जरिया बनने का मौका मिला है। जैसे जैसे यह एहसास गहरा होता है, हमारा भरोसा भी और गहरा होता है। हम शुक्राने से भर जाते हैं, क्योंकि सेवा से भरा जीवन प्रेम से भरा जीवन है। हम सेवा करते हैं क्योंकि हम सदगुरु से प्यार करते हैं। सदगुरु भी हमारी सेवा में लगे हुए हैं, क्योंकि वे हमसे बेहद प्यार करते हैं। सेवा हमें एक दूसरे के साथ रहने का मौका देती है। अगर हमेशा जिस्मानी तौर पर न भी सही तो रूहानी तौर पर। एक सेवादारनी को सरदार बहादुर जी और हुजूर महाराज जी दोनों के साथ सेवा का मौका मिला। उन्नीस सौ नवासी में हुजूर के साथ अपनी आखिरी मुलाकात को याद करती हुई वह बताती हैं कि हुजूर महाराज जी ने दिल्ली सत्संग घर में कुछ सेवादारों को सेवा के मामले पर बात करने के लिए बुलाया। जब वे आए तो हुजूर का ध्यान सेवा की लिस्टों पर गया जो सेवादारों ने अपने हाथ में पकड़ी हुई थीं। हुजूर ने बड़ी ही मीठी आवाज में कहा, चलो ये सब छोड़ते हैं, बस बैठकर बात करते हैं। और उन्होंने यही किया भी। छह महीने बाद हुजूर चोला छोड़ गए। फिर उन्हें इस बात का एहसास हुआ कि हुजूर तो बस उनके साथ रहना चाहते थे, उनका प्रेम ही मायने रखता था।
सेवा से जुड़े क्या काम थे, उनकी अहमियत नहीं थी। वह तो बस साथ रहने का बहाना था। महाराज चरण सिंह जी ने फरमाया है, हम कभी कुछ ऐसा नहीं कर सकते जिससे उसका प्यार पाने के हकदार बने। वही देता है और हमेशा देता ही रहता है। अगर सदगुरु खुद रहमत नहीं करेंगे तो फिर और कौन करेगा? आखिर सेवा के ज़रिए ही तो हम सब कुछ उस प्यारे को सुपुर्द करना सीखते हैं। एक सेवादार ने कहा, हमारी अपनी हस्ती धीरे धीरे मिटती जाती है और ऐसा होते हुए देखना हमें बुरा नहीं लगता कि हम अपनी हस्ती को मिटाते हुए दूसरे की हस्ती इख्तियार करते जा रहे हैं। उस एक को कईयों के ज़रिए और कईयों को एक होकर काम करते हुए देखना अपने आप में एक अलग ही आनंद का नज़ारा है। डोरी वह खींच रहा है और हम तो कठपुतली बनकर नाच रहे हैं। हम खुश हैं क्योंकि हम मालिक के हुक्म के मुताबिक नाच रहे हैं। यह है एक सेवादार का खुशी खुशी शरण लेना। इसलिए अगर हम सही नज़रिए के साथ सेवा करते हैं तो तन की सेवा हमें सतगुरु से जोड़ती है और एक ऐसा माहौल बनाती है जिससे हमें भजन सिमरन में मदद मिलती है और भजन बंदगी के बाद तन की सेवा हमें सदगुरु से जोड़े रखती है। कितना सही तरीका है रूहानियत में तरक्की का। इन तरह तरह की सेवाओं के बिना हमारी ज़िंदगी कैसी होती? अधूरापन? बेशक हम ज़िंदगी जी तो रहे होते, लेकिन क्या वह खुशी मिलती? किसी ने इतनी खूबसूरती से कहा है, एक सेवादार के लिए सेवा के बिना ज़िंदगी ऐसी है जैसे धूप के बिना दिन और रंगों के बिना दिन। सेवा हमें मिला हुआ एक तोहफा ही नहीं, एक अनमोल तोहफा है। जाने माने भारतीय कवि रविंद्रनाथ टैगोर ने इसे ऐसे बयान किया है। वे फरमाते हैं, मैं गाँव में घर घर जाकर भीख मांग रहा था। जब दूर से आपका सुनहरा रथ एक सपने की तरह दिखाई दिया तो मैं सोचने लगा कि यह शहंशाहों का शहंशाह कौन है।
मेरी उम्मीदें जाग उठी और मुझे लगा कि मेरे बुरे दिन अब खत्म होने वाले हैं और मैं उस भिक्षा का इंतजार करने लगा जो बिना मांगे मिलने वाली थी। उस दौलत का इंतजार करने लगा जो चारों ओर धूल में बिखरी हुई थी। तभी वह रथ वहां आकर रुका जहां मैं खड़ा था। आपकी नजर मुझ पर पड़ी और आप मुस्कुराकर नीचे उतरे। मुझे लगा कि आखिर मेरी जिंदगी का वह सुनहरा दिन आ ही गया। तभी एकाएक आपने अपना दाहिना हाथ आगे बढ़ाया और मुझसे कहा, मुझे देने के लिए तुम्हारे पास क्या है? आह, एक राजा का एक भिखारी से कुछ मांगने का यह कैसा मजाक था। हिचकिचाया हुआ, परेशान मैं वहां खड़ा रहा और फिर मैंने अपने बटुए से धीरे से मक्की का सबसे छोटा दाना निकाला और आपको दे दिया। लेकिन मैं हैरान तब हुआ जब दिन खत्म होने के बाद मैंने अपने झोले को फर्श पर लाकर खाली किया और देखा कि उसमें से सोने का एक छोटा सा टुकड़ा निकला। मैं तब जार जार रो पड़ा और सोचने लगा कि काश मेरे पास वो दिल होता कि मैं आपको अपना सब कुछ दे देता। यह कहानी दर्शाती है कि सेवा करने से सेवादारों का ही सबसे ज्यादा फायदा होता है। जब सद्गुरु हमारी जिंदगी में आते हैं, हमारी उम्मीदें जाग उठती हैं। हमें उम्मीद होती है कि हर तरह से उनकी रहमत होगी। हमें उम्मीद होती है कि हमारी दुनियावी परेशानियां खत्म हो जाएंगी और हमारी हर चाहत पूरी हो जाएगी। लेकिन सद्गुरु ऐसा कुछ नहीं करते। इसके बजाय वे अपना हाथ बढ़ाकर हमें कहते हैं कि मुझे अपना समय दो, मुझे अपनी तवज्जो दो, मुझे अपनी हौमें दो। हिचकिचाते हुए, बहुत झिझकते हुए, अंदरूनी और बाहरी सेवा के जरिए चार वायदों को निभाते हुए हम थोड़ा सा उन्हें सौंपते हैं और फिर हमें एहसास होने लगता है कि अपना थोड़ा सा वक्त, थोड़ी सी तवज्जो और थोड़ी सी हौमें जो उन्हें सौंपते हैं, वे उसे सोने में तब्दील करके हमें वापस कर देते हैं।
भिखारी की यह कहानी हमें अपने सद्गुरु के बारे में भी कुछ बताती है। सेवा करते हुए हम सोचते हैं कि हम सद्गुरु को कुछ दे रहे हैं, लेकिन सच्चाई तो यह है कि सद्गुरु ही सबसे बड़े दाता हैं। सद्गुरु ना तो हमारे भजन सिमरन के जरिए हमसे कुछ लेते हैं और ना ही हमारी सेवा के जरिए। वे तो बस हमें देते ही देते हैं। सेवा उनके लिए मात्र बहाना है हम पर अपनी रहमत की बारिश करने के लिए। महाराज चरण सिंह जी ने फरमाया है, वे हमारे लिए इतना कुछ करते हैं कि इंसानी अक्ल के लिए समझना नामुमकिन है। हालांकि सेवा का फायदा तुरंत दिखाई नहीं देता। कहानी के उस भिखारी की तरह जिसे दिन खत्म होने के बाद सोने का टुकड़ा दिखाई दिया और फिर वह रोया और उसे लगा कि काश उसने राजा को अपना सब कुछ सौंप दिया होता जो उसके पास था। हम उस भिखारी की तरह यह सुनहरा मौका नहीं खोना चाहते और बाद में पछताना नहीं चाहते, इसलिए हमें सेवा की कद्र करनी चाहिए, जैसा इस कहानी से पता चलता है। सेवा का फल है खरा सोना। सद्गुरु का शुक्राना। जैसे जैसे हमें एहसास होने लगता है कि सद्गुरु किस हद तक हमें प्यार करते हैं और उनकी सेवा हमारे लिए क्या मायने रखती है, हम उनका शुक्राना जाहिर करना चाहते हैं। लेकिन गुरु को हमसे कुछ नहीं चाहिए और लफ्ज़ कभी हमारा शुक्राना बयान नहीं कर सकते। इसके अलावा हम दातों के लिए तो शुक्रिया कर सकते हैं, लेकिन खुद दाता का शुक्राना अदा करने के लिए अल्फाज कहाँ से आएंगे? एक बार एक सत्संगी ने हुजूर महाराज जी से कहा, मेरा कोई खास सवाल नहीं है, आपने जो प्यार दिया है मैं उसका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। हुजूर ने उसे जवाब दिया, यह सब उसी की दया मेहर है कि उसने हमें अपना प्यार दिया है, अपनी भक्ति दी है। उस एहसास को, उस गहराई को बयान करने के लिए और उस मालिक का शुक्राना अदा करने के लिए कोई अल्फाज ही नहीं है। इसे बयान करना नामुमकिन है।
सदगुरु किसी भी तरह की सेवा से इनकार नहीं करते। अपने सदगुरु के लिए प्यार और हुक्म की पालना, संगत के लिए बेअंत प्यार और लगातार बढ़ती संगत की ज़रूरतें, ये सब उनकी ज़िंदगी को संगत की सेवा से बाँध देती हैं और सेवा की इस भावना में वे खुद भी रम जाते हैं। दुनिया में फंसे जीवों को मुक्ति दिलाने के अलावा उनका और कोई मकसद नहीं होता, कोई निजी स्वार्थ या निजी मकसद नहीं होता। वे जिस तरह ज़िंदगी बिताते हैं, जो भी करते हैं, वे हमारे लिए एक निष्काम ज़िंदगी की मिसाल कायम करते हैं। वह हमारे लिए इतना करते हैं, फिर भी हमेशा कहते हैं कि वह कुछ नहीं करते। जब भी किसी बात के लिए उनकी सिफत की जाए, वह यही कहते हैं, यह तो बस उनके सद्गुरु की दया है और उन्होंने ही सब किया है। संत कबीर ने फरमाया है, ना कछु किया ना कर सका, ना करने जोग शरीर, जो कछु किया साहिब किया, ताते भया कबीर। शायद हम कभी समझ ही नहीं सकते कि सद्गुरु की सेवा में आना और रूहानी काम में उनका हाथ बटाना हमारे लिए कितना अनमोल तोहफा है। शुरू में हम सोचते हैं कि हम सेवा में आए हैं, लेकिन बड़े महाराज जी समझाते हैं कि ऐसा करना हमारे हाथ में नहीं है। गुरु की सेवा वही कर सकता है जिस पर मालिक की अपार कृपा हो। गुरु की सेवा उसे ही मिलती है जिसके धुर मस्तक पर लिखा हो, पिछले जन्मों के कर्मों के आधार पर जिसकी किस्मत में लिखा हो। वह बड़ा भाग्यशाली है जो सतगुरु की सेवा में लगता है, क्योंकि मालिक खुद उसमें जाहिर होता है। हमें न सिर्फ सेवा का अनमोल तोहफा मिला है, बल्कि हमें उस माहौल की भी बख्शिश हुई है जिसमें रहकर हम सेवा निभा सकते हैं। महाराज चरण सिंह जी कहते हैं, यह पूरी तरह से उसकी बख्शिश है कि हमें सेवा का मौका मिलता है और हम उसे कर पाते हैं। हर किसी को यह मौका नहीं मिलता। बहुत से लोग सेवा करना चाहते हैं, सेवा के लिए उत्सुक भी होते हैं, लेकिन उन्हें कभी मौका ही नहीं मिलता। उनके हालात उन्हें इजाज़त नहीं देते, उनका माहौल उन्हें मौका नहीं देता, उनके परिवार की जिम्मेदारियाँ उन्हें अनुमति नहीं देती। सेवा का मौका हमें परमात्मा की रहमत से मिलता है।
और फिर जब हम सेवा में आते हैं तो हम अपने साथ अपना सब कुछ लेकर आते हैं, तमाम कमजोरियां, उम्मीदें और मांगें। हम गलती पर गलती करते हैं, लेकिन गुरु हम में से हर एक को माफ कर देते हैं। वह हमारी खामियों पर पर्दा डालते हैं और कहते हैं कि सारी दुनिया में मेरे सेवादारों जैसा कोई नहीं है। धनी धर्मदास फरमाते हैं, सेवक तैं बिगड़े सौ बारा, सतगुर साहिब लेव उबारा। औगुन सेवक साहिब जाने, साहिब मन में ना गिलियाने। सदगुरु सिर्फ यह देखते हैं कि हम क्या बन सकते हैं। वह हमारी काबिलियत देखकर हमें सेवा नहीं देते, वह हमारी ज़रूरत देखकर हमें सेवा देते हैं। फिर हमें सेवा करने की महारत, अक्ल, ताकत और बल भी देते हैं। और जब सेवा का काम पूरा हो जाता है तो हालांकि सब कुछ उन्होंने ही किया होता है, वह उस पर हमारा नाम लिख देते हैं और सारा श्रेय हमें दे देते हैं। संत पलटू साहिब ने फरमाया है, करत करावत आपू है, पलटू पलटू सोर। सब कुछ खुद ही करने के बाद गुरु हमारा शुक्रिया अदा करते हैं और ऐसा वह सेवादारों को प्रसाद देने के जरिए करते हैं। यह एक छोटा सा, सादा और बहुत सुंदर मौका होता है जहां सद्गुरु लफ्ज़ों का इस्तेमाल किए बिना हमारी सेवा का शुक्राना जाहिर करते हैं और हमारे दिलों को प्यार से सराबोर कर देते हैं। लेकिन अपने दिल की गहराई में हम जानते हैं कि प्रसाद के अवसर से ज़्यादा अहमियत हमारी सेवा की है। सेवा अपने आप में ही प्रसाद है। एक बार किसी सेवादार ने सत्संग में बहुत खूबसूरत लफ्ज़ों में कहा था, गुरु का प्यार और उसकी मेहर सेवादारों के हाथों से और उनके दिल के जरिए दुनिया के लोगों तक पहुंचती है। जब यह मेहर सेवादारों के जरिए वहां पहुंचती है जहां इसे पहुंचना होता है, तो रास्ते में वह उन सेवादारों के दुख, क्लेश, फिक्र और जुदाई के दर्द को भी बहाकर ले जाती है। जैसे एक बांसुरी के बजने के बाद भी उसका संगीत कुछ समय तक कण कण में आवाज करता है, वैसे ही गुरु की दया मेहर की खनक और महक हमारे अंदर उस सेवा के खत्म हो जाने पर भी रहती है। और अगर हम अपना ध्यान अंतर में भजन बंदगी की ओर मोड़ते हैं तो उस मेहर को जज्ब करते हैं।
यह आनंद ही हम सेवादारों का प्रसाद है। सदगुरु एक पहेली है जिसकी कोई थाह नहीं, जिसका कोई अंदाजा नहीं लगाया जा सकता, जिसके बेशुमार पहलू हैं। हम शायद उनकी दी हुई तालीम तो समझ सकते हैं, लेकिन उन्हें नहीं। इसलिए उन्हें समझने की कोशिश के बजाय हमें उनसे प्रेम और उनके हुक्म में रहने की कोशिश करनी चाहिए। जैसे जैसे प्रेम का जज्बा बढ़ता है, हमें महसूस होता है कि सिर्फ सेवा ही उनकी बख्शिश नहीं है, बल्कि हमारी सारी जिंदगी उनकी रहमत से सराबोर है। हमारी जिंदगी उनका प्रसाद है। सदगुरु हमारे लिए जो करते हैं, उसके एवज में जिंदगी भर की सेवा और भजन सिमरन गुरु के शुक्राने के लिए काफी नहीं है। संत तुकाराम ने फरमाया है, उसने मुझे अपने दर्जे तक ऊपर उठा दिया है, उसने मुझे परम सत्य में लीन कर दिया है।